दोस्तों कि आप जानते है कि Tata Harrier की प्राइजिंग 14 लाग से शुरू होती है और इसका टॉप मॉडल 27 लाग तक जाता है वहीं दूसरी ओर Tata Nexon एक affordable option है लेकिन इतनी powerful नहीं इस बड़े gap को भरने के लिए आ रही है एक नई और शांदार SUV 2024 Tata Curve इस segment में पहले से ही Hyundai की Creta और Kia की Seltos जैसी SUV मौजूद है लेकिन अब इनने टकर देने के लिए आ रही है Tata की ये नई पेशकर्ष इस SUV के features और power वाके ही में शांदार होने वाले है इसका front design लगबग Harrier से मिलता जुलता होगा और इसका rear design कूप शेप में होगा जैसे की हमें Mercedes-Benz GLC और BMW की X4 and X6 में देखने को मिलता है जिनकी कीमते करोडों में होती है तो दोस्तों इस मज़ेदार सफर को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल iAutoPro को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और हाँ अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Tata Curve के इंजन ऑप्शन्स की जो वाकिये में दिल्चस्प और खास होने वाला है पहला इंजन होगा 1.2 लीटर TGDI डबो पेट्रोल जो 125 PS की पावर देगा इसे 6-speed manual और optional dual clutch automatic transmission के साथ पेश किया जाएगा ये इंजन 2023 आटो एक्सपो में रिवील हुआ था और Tata की इंजिनेरिंग का एक बेमिसाल नमूना होगा दूसरा option 1.5 लीटर डीजल इंजन होगा जो नेक्सोन से लिया गया है और 115 PS की पावर और 260 Nm का टॉर्क देगा इसे भी 6-speed manual और automatic transmission के साथ पेश किया जाएगा सोचिए इन इंजन option के साथ driving experience कितना शांदार होने वाला है अब बात करते हैं Tata Cup के इंटिरियर की जो वाकिए में शांदार और future ready होगा क्या आप जानते हैं कि इसमें एक बड़ा 12.3 इंच टेच स्क्रीन होगा जो wireless Apple CarPlay और Android Auto को सपोर्ट करेगा इसके साथ ही एक 10.25 इंचिस का digital driver's display भी होगा जिससे driving experience और भी मज़ेदार होगा और हाँ JBS sound system with subwoofer के साथ इस गाड़ी में panoramic sunroof, multi-color ambient light, ventilated front seat, powered driver seat और wireless phone charger जैसे features भी होगे ये सब मिलकर आपको एक luxurious और comfortable सफर का अनुभव देंगे दोस्तो अब बात करते हैं Tata Cup के exterior design की जो वाकी में बेहत attractive और cutting edge होगा इसकी sloping roof line और slinking profile इससे बाकी SUV से अलग और unique बनाएंगे हाल ही में जारी हुए इसके teasers और detailed video से हमें इसके exterior का एक glimpse मिलता है जो वाकी में दिलचस्प है इसमें flush fitting door handles, dual tone alloy wheels, LED light bars at the front and rear, vertically stacked headlights, LED tail lights, sharp fin antenna, roof rails और sloping roof line जैसे features होंगे जो इसे एक futuristic और dynamic look देंगे latest updates की बात करें तो टाटा कव के interior का एक teacher sketch भी जारी हुआ है जो इसके बैतरीन interior की जहलक देता है क्या आपको पता है कि कुछ dealerships ने offline bookings भी शुरू कर दी है और हाली में ही टाटा कव बीना disguised के देखी गई है जिससे इसके stunning exterior profile का पता चलता है इस गाड़ी के चार broad personas होंगे smart, pure, creative और fearless क्या आप इन variants का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं ये ने options और style आपके driving experience को और भी खास बना देगी दोस्तों आप जानते ही है कि टाटा की इस reputation हमेशा से ही safety में top notch रही है टाटा हमेशा से ही 5 star rated vehicles बनाने के लिए जानी जाती है और हम उमीद करते हैं कि curve भी इस परंपरा को आगे बढ़ाएगी curve में safety features का बरपूर ध्यान रखा गया है इसमें आपको मिलते हैं 6 airbags, ABS with EBD, rear parking sensor, ISO fixed child seat mount और electronic stability control जैसे standard safety features higher variance में तो और भी मज़ेदार जीजे हैं इसमें होगा 360 degree camera, front parking sensor, tire pressure monitoring system और level 2 ADAS जिसमें lane keeping assist, adaptive cruise control और collagen avoidance assist जैसे advanced features भी शामिल होंगे दोस्तों क्या आपको पता है कि Tata Curves के competitors में Hyundai Creta, Kia Seltos, Maruti Grand Vitara और Toyota Urban Cruiser जैसी cars शामिल होंगी इसके अलावा आप mid-side SUVs जैसे Mahindra XUV 700, Mahindra Scorpio N, Tata Harrier और MG Hector's को भी consider कर सकते हैं और अब बात करते हैं इसके सबसे रोमांचक हिस्से यानि Tata Curve की price और launch date की क्या आपको पता है कि ये गाड़ी कब launch होगी? हम आपको बता दे कि ये कार 7 अगस 2024 को launch होने वाली है इसकी कीमत 10 से 20 लाग एक शोरूम के बीच होने की उमीद है depending on its variant जिसमें 4 variants के साथ relative plus variant भी आ सकता है दोस्तो Tata Curve अपने stylish design, advanced feature और diverse engine option के साथ compact SUV segment में एक नया trend set करने को तयार है अगर आप एक unique styling package चाहते है तो Tata Curve आपके लिए एक बहतरीन option हो सकती है इसकी SUV coupe styling, feature loaded cabin और multiple engine option इसे एक compelling choice बनाते है हलांकि कुछ लोकों को Nexon से shared interior design, sloping roofline के कारण rear seat headroom की कमी महसूस हो सकती है चलते चलते एक नजर डालते है Tata Curve के कुछ pros और improvements पर इसकी मजबूत build quality, advanced safety feature और luxurious interior इसे एक standout vehicle बनाते है हलांकि इसमें rear seat headroom को बैतर बनाया जा सकता था और fuel efficiency को थोड़ा और enhance किया जा सकता है कुल मिलाकर Tata Curve एक innovative और promising vehicle होगी जो Tata की quality और safety standards को बर करार रखे की अगर आप Tata Curve के बारे में और updates पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को like और share करना न भूले और हमारे चैनल iAutoPro को जरूर subscribe कर ले तब तक के लिए धन्यवाद